रादे रादे फ्रेंट्स आज की वीडियो में मैं आपकी साथ धंतीरस की बहुत ही सरल और असान विदी शेयर करने जा रही हूँ तो फ्रेंट्स आए वीडियो शुरू करते हैं तो इस बार वर्ज़ 2024 में जो धंतीरस का पर्व है फ्रेंट्स यह 29 अक्टूबर को है दिन मंगलवार है तो सबसे पहले हमें एक लकड़ी का पटा ले लेना है और उस पे आप लाल या पीले कपड़े बिचा सकते हैं कपड़ा चाहे तो आप नया भी ले सकते हैं नहीं तो अगर आपके पहले से हो तो उसे स्वच करके बिचा लें अब देखिए मैंने लच्मी और गनेश की मेरे पास श्री यंत्र लच्मी यंत्र वाला लच्मी गनेश का चांदी का मुर्ती है मैं हर साल इन ही की पुझा करती हूँ ये फोटो रख लेंगे और साथ ही साथ आप रख लेंगे कुबेर जी का फोटो तस्वीर आप रख सकते हैं और कुबेर यंत्र आपके पास हो तो कुबेर यंत्र रख लेंगे और साथ ही साथ श्री हरी को हम रख लेंगे अब सभी जो हमारी मुर्दिया हैं उन्हें हम वस्तर पर करेंगे वस्तर आप कुबेर जी को खासकर पीले वस्तर ही पहनाए उन्हें बहुत अच्छा लगता है और ये देखें फ्रेंट्स जो हम बर्दन खरीद के लाए हैं धंतेरस की दिन उसे भी हम पूजा में जरूर सामिल करेंगे तो एक मैने फूल का कटोरा और गिलास लाया है और साथी साथ कुछ चांदी या सोने भी आप अगर खरीदे हैं तो उसका भी पूजा नाप अवश्य रूप से करें और अपनी पूजा का समान ले सकते हैं और पूजा दस बजे से लेके शाम के आड़ बेस तक आप कभी भी कर सकते हैं पर मुख्यते अगर आप शाम को पूजा करते हैं जो भी शॉपिंग वे गया रहा है आप दिन में कर लें और फिर शाम को पूजा करें तो फ्रेंड्स म पूजन करेंगे, हल्दी लगाएंगे फिर मैंने सब को कुम कुम लगाया है और जो मैंने बर्तन खरीद के लाए हैं उसे भी और ये दिखेंगे मैंने चांदी का पायल दिया है चांदी जरूर से खरीदें अगर आप सामर्थ है तो खरीद सकते हैं और यह दिखे अब हम फूल अर्पन कर देंगे तो किसी भी रंग के आप फूल अर्पन कर सकते हैं तो मैंने गनेश जी को पीले फूल, माता लश्मी को पीले फूल और यह अपराजीता का फूल जो श्रीहरी को बहुत पसंदता है उसे चड़ाया है इस दिन आप ज़ाड़ू जरूर से खरीदें धंतेरस के दिन कुछ नए बरतन ज़ाड़ू और धनिया और नमक यह जो चार चीजे होती हैं इन्हें आप जरूर से जरूर खरीदें तो ज़ाड़ू तो उनका भी तुम पूजन में अगले वीडियो में बताऊंगी अभी मैं स्रिफ शाम की जो धंतिरस की पूजन होती है उसकी वीदी बता रही हूं इसकी बद फ्रेंट्स आप जो भी खील बता से मिठाई लाए हैं उसे आप चढ़ा सकते हैं तो इधर देखे मैंने चूड़े और गट्टा का भोग लगा है विशेशकर इनी का हमारे हां भोग आर्थी करेंगे लच्मी यंत्र की आर्थी करेंगे माताल लच्मी की करेंगे श्री कुबेर जी की करेंगे और श्री हरी की करेंगे और सभी को हाज जोड़के प्रेम पूर्वक अपने पूजा में आने का मंत्रण देंगे और कहेंगे हे प्रभू आप मेरी पूजा सुई कनकधारा श्रोत की जो किताब आती है लच्मी माता ये जरूर से खरीदे और इस दिन से आप इसका पार्ट करें आप नियमित रोप से कनकधारा श्रोत का पार्ट करें फ्रेंट्स आप देखेंगे कि इस धंतेरस से आने वाली जो नेक्स्ट एर की धंतेरस होगी आपकी करिए भोजन स्विकार करने को अगर आपके पास कुछ रितुफल हो तो रितुफल भी स्विकार आप भगवान को भेट कर सकते हैं और मैंने दिखे चूड़े कटे और साथी साथ मैंने ड्राइफ्रूट्स खजूर का भोग लगाया है तो फ्रेंट्स यह बहुत ही सरल और आ अगरे आपके सब्सक्राइब करें